इस वीडियो पर मैं आपको वताऊंगा कि कैसे आप जो है स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम्स सॉल्फ कर सकते या पर दोस्तों आपने कई बार नोटीस क्या होगा आपके डिवाइस में कभी कबार इस तरह के का इस्यू आ जाते हैं ठीक है तो स्क्रीन फ्लिकर करते दोस्तों उस्में आपको एक टोफ़ियर का इस ठीक है अगर स्टीक के वाज़े से कुछ भी प्रॉबलिम हो रहा है तो अभी दोस्तो स्क्रीन फ्लिकर करते अभी दोस्तों यहाँ पर सौफ़ेर ही नहीं अगर हाड़वेर में इश्यू है तभी स्क्रीन फ्लिकर करते ठीक है डिस्प्ले में प्रॉब्लम है या फिर आपका डिस्प्ले क्रेक हुआ है तो उस सम्पे दोस्तों आपको स्क्रीन फ्लीकर करते हुए नजर आ जाएगा तो दोस्तों स्क्रीन फ्लीकर करने का रिजन्स यही कुछ यहाँ पर जाने को मिल जाते हैं ठीक है तो अगर आपके स्क्रीन भी फ्लीकर करें तो आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें मैं आपको कुछ सॉलूइशन बताऊंगा जो कि आपको फॉलो करना है उसके बाद देखेगा आपका जो प्रॉब्लम में किस तरीके से फिक्स हो जाते हैं ठीक है अगर सॉफ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप ओनलाइन पेसा कामा ना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्इइंग आप हमें ट्वीटर पर फॉल्लो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहाँ पर स्क्रिन फ्लीकर यहाँ पर अगर कर रहे हैं तो उसको कैसे फिक्स करना है तो आप दोस्तों क्या कर सकते हैं आपने मोबाइल को सबसे पहले चेक करके देखे कि उसमें कितना स्टोरेज बचा हुआ है ठीक है तो उसके रहे दोस्तों सिंप्ली सेटिंग पर जा सकते हैं फाइल मेनेजर पर जा सकते हैं चेक कर सकते हैं आपका स्टोरेज फूल है या फ कोई भी अनौन ब्रोजर से आपने इंस्टॉल किया हुआ अप्लिकेशन तो उन चीजों को डिलेट कर दें ठीक है तो इस तरीके से आपको सबसे पहला सोलीशन फोलो करना है एटलिस 40% to 30% आपका storage space खाली होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तों आपके जो मोबाइल है उसमें जो भी अप्लिकेशन से उसको अपडेट करके यूज़ करें कम अप्लिकेशन होगा अच्छा रहेगा उसको अपडेट करके आप यूज़ कर सकते ठीक है तो अपडेट वर्जन का अप्लिकेशन वगरा यूज़ कीजिए सारी साथ दोस्तों आपके जो मुबाइल सोफेर है वो भी अपडेट होना चाहिए ठीक है मोबाइल सोफेर में जाएए और मोबाइल सोफेर को भी अपडेट कर दीजिये तो ये सारे चीज़े अगर आप एक ही साथ में करते तो सब्ड़ाइब सेक्टेस अगर सब्सक्राइब करने के पार अगर नहीं हो रहाए तो दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है स्क्रोल्डाउन करना है general management पे जाके reset option select करने और उसके बाद factory data reset कर देना है ठीक है factory data reset करने के बाद दोस्तों check करके देखे आपका screen flicker issue fix हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते है तो दोस्तों वो यहाँ पे basically hardware का issue हो सकते है ठीक है screen crack है या फिर कोई भी hardware के related में अगर problem आ जाते है कोई भी short circuit mirror boat में या फिर किसी भी तरह का issue हो सकते हाड़वेर के related तो उसके वज़ज़ से issue होते है ठीक है कई बार दोस्तों screen flicker उसी वज़ज़ से भी करते है तो आपको क्या करना है कोई भी service center पे जाना है ठीक है क्योंकि दोस्तों यहां पे software से अगर काम नहीं बना तो आपको hardware ली fix करना पड़ेगा यह problem को ठीक है तो यह सारे चाहिए आप follow कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर पे दोस्तों मैंने software के related solution दिया है अगर कुछ भी problem software के वाज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर hardware के वाज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो वसने होगा तैंक्स फूर वाचिंग